नमस्कार, आइए आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aakash lecture में। और आज हम फिर आ गए हैं एक नई लेटेस्ट अपडेट लेकर। तो आज हम क्लास इलेवेंथ का जो है चैप्टर जो हमारा चल रहा था उसका Volume 2 लेकर आ रहे हैं, पुष्पी पादपों की जो आकार की थी उसी का, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं इस लेटेस्ट वीडियो का, और आप इसको हमारे चैनल को subscribe करते चलें और लाइक करते चलें, जिससे अधिक लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके और सभी तक सभी का फ़ायदा इससे हो सके। तो ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वीडियो का, ठीक है, लेक्चर का। तो सबसे पहले हम, अ, उसमें हमने तना तक कर लिया था। अब तना के बाद जो पौधों में आता है वो क्या होता है, पत्ती होती है। तो आइए पत्ती का देखते हैं। बहुत जो है अच्छी क्वालिटी की यहाँ पर पीडीएफ नोट्स भी उपल-, उपस्थित हैं, उपलब्ध हैं। आप जाकर हमारे Telegram group या फिर Telegram channel जो है वहाँ पर ज्वाइन कीजिए और सारे के सारे जो पीडीएफ नोट्स हैं उनको आप प्राप्त कर लीजिए। कोई शुल्क नहीं है। जहाँ पर आपका सारा एनसीईआरटी बेस क्लियर है, आपको इसमें याद करने में भी सहाय-, सहायता मिलेगी इससे, इसलिए आप जाइए हमारे Telegram group ज्वाइन कीजिए, बिल्कुल फ्री में है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस लेटेस्ट अपडेट की। अब पत्ती क्या आता है, सबसे पहले आता है पत्ती। तो पत्ती में क्या हैगा, पत्ती, तो पत्ती पार्श्वीय चपटी संरचना होती है। पत्ती कैसी होती है, पार्श्वीय संरचना होती है। ये पौधा मान लिया, इसमें ये पत्ती है, तो ये कैसी होती है, ये पार्श्वीय संरचना होती है, ठीक है, पत्ती। अब देखेंगे हम, यह गांठ पर होती है। हमने कल भी बताया था, जहाँ पर पौधा जो होता है, ये मान लिया हमने एक पौधा है, अब इसमें यह गांठ होंगी तो यहीं फल लगेंगे और यहीं से इसमें क्या होती हैं, पत्ती निकलती हैं। तो ये इसका जो होता है वो होता है, ये पत्ती हो गई, इसमें गांठ से ही लगती हैं पत्ती, ठीक है, ये तो आपको समझ आ गया होगा। चलिए ठीक है, अब इस कक्षीय कली बाद में शाखाओं को विकसित कर देती हैं। अब जो कक्षीय जो कली निकलती हैं उसमें वो बाद में क्या बना देती हैं, शाखाओं को बना देती हैं। ये तो हम भी जानते हैं, ओरल बात है, हमने अपने आसपास देखा है ये सब। अब पत्ती प्रारोही के शीर्षस्थ मेरिस्टेम निकालती हैं, ठीक है। ये पत्तियां अग्राभिसारी रूप से लगी रहती हैं। जो अग्राभिसारी रूप होता है उस रूप से क्या होती हैं, ये पत्तियां लगी होती हैं। एक क्रम होता है अग्राभिसारी, एक के बाद एक में, ठीक है। अब आता है ये पौधों में बहुत ही महत्वपूर्ण कायिक अंग होते हैं क्योंकि ये भोजन का निर्माण करती हैं। पत्ती जो होती हैं भोजन का निर्माण करती हैं क्योंकि इसमें माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं, हरित लवक पाया जाता है जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, ठीक है। हरित लवक क्या करता है, सूरज जो सूर्य से प्रकाश आता है उसको अवशोषित करता है, ठीक है। ये तो हमने देख लिया था, आप जानते ही हैं।
अब हम आ जाते हैं फाइनली सिरा विन्यास पर। तो सिरा विन्यास में क्या होता है, पत्ती पर सिरा तथा सिराओं सिरिकाओं के विन्यास को सिरा विन्यास कहते हैं। सिरा नहीं रहती हैं, जिस प्रकार से हमारे शरीर में सिरा रहती हैं उसी प्रकार से पत्तियों में भी सिरिकाएँ पाई जाती हैं। कुछ छोटी छोटी महीन महीन नलिकाएं दिखाई देती हैं। आप एक काम कीजिए, एक पत्ती को लीजिए किसी भी, जैसे आम हो गया, आम की पत्ती को लीजिए, उसको उल्टा करके वहाँ देखिए, उसमें सिरिकाएँ पाई जाती हैं। वही होता है सिरा विन्यास। क्या होता है? सिरा विन्यास होता है। यह प्राय द्विबीजपत्री पौधों में मिलता है। अब एक बीजपत्री पौधों में भी सिरा विन्यास मिलता तो है, लेकिन वो समांतर होता है, ठीक है। लेकिन देखते हैं अब जालिका वाला सिरा विन्यास होता है वो किसमें होता है? सिर्फ द्विबीजपत्रियों में होता है। अब जो समांतर सिरा विन्यास होता है वो एक बीजपत्री में होता है। आप मक्का को या फिर के इसके के मक्का हो गया, मक्का के बाद आप देखिए किसको, गन्ने को। गन्ने में समांतर सीधी सीधी लाइनें होती हैं, वो क्या होती हैं? नलिकाएं होती हैं, वही होता है समांतर सिरा विन्यास। देखते हैं जब सिरिकाएं समांतर होती हैं तो उसे समांतर सिरा विन्यास कहते हैं, हमने अभी बता दिया ना। यह प्राय एक बीजपत्रियों पौधों में मिलता है, ठीक है। जालिकावत सिरा विन्यास होता है वो द्विबीजपत्रीय पौधों में मिलता है। समांतर सिरा विन्यास होता है वो एक बीजपत्रीय पौधों में मिलता है। ये बात आप याद रख लीजिए। जालिकावत सिरा विन्यास द्विबीजपत्री में, समांतर सिरा विन्यास एक बीजपत्री में, ठीक है। अब हम यहाँ पहुँचते हैं फाइनली, क्या आएगा कि पत्ती के प्रकार, पत्तियों के जो प्रकार होते हैं वो कितनी प्रकार की पत्तियां होती हैं वो देखिए। देखो जब पत्ती की स्त्री का अच्छन्नित होती है अथवा कटी हुई लेकिन कटाव मध्य सिरा तक नहीं पहुंच पाता तब वह सरल पत्ती कहलाती है। कैसी पत्ती कहलाती है? सरल पत्ती। कटाव नहीं पहुंच पाता मध्य सिरा तक। मध्य सिरा जो होती है, जो बीच में से ये मान लीजिए एक पत्ती है, इसकी ये वाली जो होती है, जो बीच से होती है ना, ये वाली, ये वाली जो सिरा होती है मध्य सिरा होती है, इस तर नहीं पहुंच पाता है कटाव। देखिए आप, अगर ऐसा है इस तरह कटाव जी हैं, इस तरह नहीं पहुंच पाती हैं, तब वह होती है सरल पत्ती। कौन सी पत्ती होती है भाई? सरल पत्ती होती है, ठीक है। अब आ जाते हैं हम, सरल पत्ती हो गया। जब स्त्रिका का कटाव मध्य सिरा तक पहुंच और बहुत पत्रकों में टूट जाए तो ऐसी पत्तियों को संयुक्त पत्ती कहते हैं। अब ये मान लीजिए ये पत्ती है, इसमें ये पहुंच गया ऐसा ऐसा ऐसा, तो ये पहुंच गया इस तक, तो क्या हो गया, ये संयुक्त पत्ती हो गई, ठीक है। अब आ जाता है, लेकिन संयुक्त पत्तियों में पत्रकों के कक्षकों में कली नहीं होती, इनके कक्षक होते हैं उसमें क्या नहीं होती, कली नहीं होती, उसमें कली नहीं निकलती। चलो ये तो आप जानते होंगे। अब आता है संयुक्त पत्तियां दो प्रकार की होती हैं। संयुक्त पत्तियां कितने प्रकार की होती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम्स हैं, आप इसको याद रख लीजिए। जो है संयुक्त पत्तियां दो प्रकार की होती हैं, पिच्छाकार संयुक्त पत्तियां, किस प्रकार की, पिच्छाकार संयुक्त पत्तियां, और होती हैं हस्ताकार संयुक्त पत्तियां। दो प्रकार की होती हैं संयुक्त पत्तियां। अब इसमें से, इनमें से NEET में भी क्वेश्चन बन चुके हैं, इसके उदाहरण पे बने थे।
नीम में किस प्रकार की पत्तियां होती हैं, ये क्वेश्चन बना था, किस प्रकार की होती हैं? पिच्छाकार, ये आप देखेंगे अभी। सिल्क कॉटन में किस प्रकार की होती हैं? हस्ताकार, ये दोनों बन चुके हैं NEET में क्वेश्चन। चलो ठीक है, अब हम देखते हैं पिच्छाकार संयुक्त पत्तियों में बहुत से पत्रक एक ही अक्ष एक्सिन को मध्य सिरा के रूप में होती हैं पर स्थित होते हैं, इसका उदाहरण नीम है। तो आप इसका उदाहरण रख लीजिए। और क्या आएगा, देखो इसमें क्या होता है, संयुक्त पत्तियां दो प्रकार की होती है, ठीक है। अब पिच्छाकार संयुक्त पत्तियों में बहुत से पत्रक एक ही अक्ष को मध्य सिरा के रूप में होती है, मतलब एक ही अक्ष से मध्य सिरा होती है, उसकी एक ही अक्ष होता है, वो पिच्छाकार होती है। और हस्ताकार में क्या होता है, पिच्छाकार का उदाहरण क्या हो गया, नीम। हस्ताकार का क्या हो गया, इसका होगा सिल्क कॉटन, ठीक है। हस्ताकार में क्या होता है, मैं जो पत्रक एक ही बिंदु अर्थात पर्णवृंत की चोटी से जुड़े रहते हैं, जो पर्णवृंत होता है उसकी चोटी से क्या होते हैं, वो जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है। सिल्क कॉटन हो गया, इसमें जो पत्ती होती हैं वो हस्ताकार पत्तियां होती हैं। आपने ये सब अच्छे से देख लिया ना, चलो ठीक है। अब हम यहाँ जाते हैं पर्ण विन्यास पर। किस पर आते हैं, पर्ण विन्यास, उसका जो विन्यासत यानी लगने का, पत्ती के लगने का जो विन्यास होता है या क्रम होता है उसे पर्ण विन्यास कहते हैं, ठीक है। देखो तने अथवा शाखाओं पर पत्तियों के विन्यासत, जो विन्यस्त होते हैं ना, विन्यस्त रहने के क्रम को पर्ण विन्यास कहते हैं। ये इसकी परिभाषा हो गई, आप इस परिभाषा को याद करिए, बहुत इंपॉर्टेंट परिभाषा होती है, ठीक है। ये प्राय तीन प्रकार के होते हैं, एकांतर, सम्मुख, चक्करदार। ए, अब एकांतर एक का एक के बाद एक अंतर, अंतर एकांतर नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, एक उसके बाद एक का अंतर आएगा, ठीक है। सम्मुख उसके आमने सामने, सम्मुख हो गया। चक्करदार गोल किर्री के आकार का चक्करदार, चक्र होता है ना, विष्णु जी का चक्र, हाँ उसी आकार का चक्करदार, ठीक है। एकांतर प्रकार के पर्णविन्यास में एक अकेली पत्ती प्रत्येक गांठ पर एकांतर रूप से लगी रहती है। क्या होता है, एकांतर क्रम में जो होता है, एकांतर क्रम में पर्ण विन्यास में एक अकेली पत्ती होती है और वह गांठ के एक के बाद अंतर क्रम से वो लगी होती है। एक सिंगल पत्ती, देखिए ये पत्ती इस आकार की होती है, ये हो गया पौधा। अब इसमें पत्ती लगेगी एक आंतर क्रम में, कैसी लगेगी, एक पत्ती यहाँ लगी, चलो ठीक है, एक पत्ती यहाँ लगी, चलो ठीक है, अब एक पत्ती यहाँ लगेगी, अब एक पत्ती वो लगेगी यहाँ लगेगी, यहाँ अंतर आ रहा है ना, ये इसके बाद एक का अंतर आया यहाँ लगी, इसके बाद एक का अंतर आया यहाँ लगी, तो ये एकांतर क्रम हो गया। कौन सा क्रम हो गया, ये एकांतर क्रम हो गया। चलो ठीक है, ये तो समझ गए होंगे आप। अब हम एकांतर क्रम देख चुके हैं।
अब आगे चलेंगे। उदाहरण के लिए एकांतर क्रम का जो उदाहरण होता है वो गुड़हल होता है। आपने गुड़हल का फूल देखा होगा, गुड़हल, सरसों, सूरजमुखी इनकी पत्तियाँ देखी होंगी, वे एकांतर क्रम में लगी होती हैं। सम्मुख प्रकार के पर्णविन्यास में प्रत्येक गांठ पर एक जोड़ी पत्ती निकली होती है। एक जोड़ी यानी एक साथ दो हो सकती हैं, एक जोड़ी निकली होती हैं, जैसे कोलोट्रोपस या आक में अकुआ होता है जो उसी में, और अमरूद में, अमरूद में इसको आप बोलते हैं अमरूद, अमरूद अमरूद होता है, चलो ठीक है, उसमें निकली होती हैं। यदि एक ही गांठ पर दो से अधिक पत्तियां निकली रहती हैं, एक ही गांठ होती है उस पर दो पत्तियां निकली होती हैं, वो किस प्रकार से निकली होती हैं ये देखिए। अच्छा ये हो गया। अब ये कि इसकी गांठ है, ये मान लीजिए इस पर दो पत्तियां इस रूप में निकली होती हैं, ये दो पत्तियां निकली होती हैं, ठीक है, और वे उनके चारों ओर एक चक्कर साल बनाती हैं। क्या बनाती हैं? एक चक्कर सा बना लेती हैं। अब चक्करदार पत्तियों का तो चक्कर बना लेती हैं, तो उसे चक्करदार पर्णविन्यास कहते हैं। जैसे अल्स्टोनिया, जिसे डेविल ट्री कहते हैं, उसी में होता है ये। चलो ठीक है, अब आते हैं पत्तियों के रूपांतरण। पत्तियां किस किस रूप में रूपांतरित हो जाती हैं वो देखना है। तो पत्तियों को भोजन बनाने के अतिरिक्त अन्य कार्यों के लिए रूपांतरित होना पड़ता है, है ना। भोजन बनाने के अतिरिक्त जो होता है अन्य कार्यों के लिए रूपांतरित हो जाता है। वे ऊपर चढ़ने के लिए प्रतान, प्रतान अंगुलियों के ये पौधा होता है, इसकी पत्तियों में अंगुलियों के समान इस प्रकार की संरचना निकलती है, उसे क्या बोलते हैं? प्रतान, है ना। ये आप अंगूर में देख सकते हैं, लौकी में देख सकते हैं, ठीक है, तुरई में देख सकते हैं। जैसे मटर रक्षा के लिए सूल कांटे में जैसे कैक्टस में कांटे में परिवर्तित हो जाती हैं। प्याज में, लहसुन में गूदेदार पत, पत्तियों के भोजन संचय के लिए कार्य करती हैं, ठीक है। भोजन संचय के लिए कार्य किसमें करती हैं? लहसुन और इनमें जो मोटी हो जाती हैं फूल कर। अब कुछ पौधों में जैसे ऑस्ट्रेलियम, अकेसिया की पत्तियां छोटी तथा अल्पायु होती हैं। इन पौधों में पर्ण पर्णवृंत फैलकर हरा हो जाता है और भोजन बनाने का कार्य करता है। क्या कार्य करता है? भोजन बनाने का। कुछ कीटहारी पादपों की जो पत्तियां होती हैं वो घड़े की आकार की हो जाती हैं, जो नाइट्रोजन की आपूर्ति के लिए क्या करती हैं? वो नाइट्रोजन की आपूर्ति के लिए कीड़ों को पकड़ती हैं और उनको अपघटित कर लेती हैं या अवशोषित कर लेती हैं, उनके द्वारा नाइट्रोजन को अवशोषित कर लेती हैं, ठीक है। ये तो हो गया। अब आ जाती हैं किस पर? पुष्पक्रम। ये देखिए पुष्पक्रम हैगा, पुष्पक्रम, पुष्पक्रम में क्या आएगा? थोड़ा ये कैसा आ रहा है? वद्दा, हाँ। पुष्प एक रूपांतरित प्रारोह होता है, ये जानते हैं। पुष्प एक रूपांतरित, टेंथ में भी था ये, पुष्प एक रूपांतरित प्रारोह होता है।
ठीक है, जहाँ पर प्रारोह का शीर्ष मेरिस्टेमी पुष्प मेरिस्टेम में परिवर्तित हो जाता है, पोरियाँ लंबाई में नहीं बढ़ती और अक्ष दबकर रह जाती हैं। गांठों का क्रम, क्रमानुसार पत्तियों की वजह पुष्पी उपांग निकलती हैं, ठीक है। अब इसमें आप ये देखिए, इसमें पुष्प क्रम जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, ससीमाक्षी और असीमाक्षी। ये कहते हैं पुष्प मतलब अक्ष पर पुष्प के लगने का जो क्रम होता है उसी को पुष्प क्रम कहते हैं। एक पौधे के जो अक्ष होता है उसी पर पुष्प के जो लगने का क्रम होता है उसे पुष्प क्रम कहते हैं, ठीक है। अब पुष्प क्रम कितने प्रकार के? दो प्रकार के, ससीमाक्षी असीमाक्षी। असीमाक्षी क्या होता है? इस प्रकार के पुष्प क्रम में प्रमुख अक्ष की सतह वृद्धि होती है और फूल पार्श्व में अग्राभिसारी क्रम में लगे होते हैं। कहाँ लगे होते हैं? वो पार्श्व में लगे होते हैं, यहाँ यहाँ फूल लगे होते हैं पार्श्व क्रम में, ठीक है, अग्राभिसारी हो गया। अब आ जाती है हम ससीमाक्षी। ससीमाक्षी पुष्पक्रम में प्रमुख अक्ष के शीर्ष पर फूल लगता है, इसलिए इसे शीर्ष पर लगता है। कहाँ लगता है? शीर्ष पर लगता है ससीमाक्षी में, तो इसे लता अभिसारी क्रम में लगे होते हैं, जैसे चित्र में दिखाया गया वो चित्र नहीं है, हमने हटा दिया है। देखिए किस प्रकार से लगा होता है वो देखेंगे आप। इस प्रकार से ये पौधा है, इसकी लता है, ये इसमें लाखों मतलब कितनी पत्तियां लगी हो सकती हैं, पत्तियां लगी हैं, ये, ये डंडी पत्तियां हैं, ठीक है। अब इसमें जब यहाँ पर फूल लगेगा, ये फूल लगा, इसमें ये पत्तियां हैं, यहाँ पत्तियां लगी हैं, ये सारी की सारी पत्तियां हैं, ठीक है। यहाँ मुख्य अक्ष पर क्या होता है, इसमें फूल लगता है, पुष्प लगता है। चलिए तो अब हम फाइनली क्लियर कर चुके हैं सेशन। धन्यवाद। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम यहाँ एक से बढ़कर एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आ रहे हैं और हम N C R T base, NEET base, सारे बेस क्लियर करा रहे हैं। थैंक यू, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। Thank you.